Hello friends, very good morning. Myself Vatshika, you're very very welcome on your YouTube channel Bpositive:English. As usual, uh, we know that uh, हम फाइव वर्ड पे डिस्कस करेंगे जो कि अगेन The Hindu और इंडियन एक्सप्रेस newspaper से लिया जाता है। कहीं ना कहीं आपको न्यूज़ रीडिंग में जो कुछ टफ वर्ड मिलते हैं जिनके बेसिस पे पूरा सेंटेंस हमें कभी-कभी समझ में नहीं आता है, उसको हम यहाँ पे क्लियर करेंगे और उनसे रिलेटेड कुछ एंटोनिम एंड सिनोनिम भी जानेंगे। ठीक है, तो वर्ड ऑफ द डे में है abuzz, fleet, insignia, elusive and flag. एक एक करके जानेंगे इनके बारे में। तो सबसे पहले है एब, एबज की मीनिंग यहाँ पे लेंगे हम, ठीक है। एबस, एबस का मतलब क्या होता है? किसी बात की गूंज, गुनगुनाहट। तो अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी जो कैंपस है उसमें एबस है, यानी कि बहुत गूंज है। दो साल बाद अभी स्टूडेंट जो है वो अपने कैंपस में, अपने यूनिवर्सिटी में रिटर्न हुए हैं, तो इस तरीके से मीनिंग ली गई है। ठीक है, सिनोनिम देखिए, exotic, exciting, alive, astir, humming, vibrant and buzzing. मतलब कुल मिला के बहुत ही चैतन्य माहौल, बहुत अच्छा, बहुत ही जीवंत जिसे हम कहते हैं, यहाँ पे इससे मीनिंग ली गई है। एंटोनिम देखिए, asleep, dead, inactive, lifeless, sleepy. ठीक है, मतलब जो बहुत ही पैसिव पैसिव हो, बहुत ही निराश हो, बहुत ही विजन टाइप हो। विजन यानी विजन, जन रहित, ठीक है, जैसे विजन देश, विजन क्षेत्र हम बोलते हैं उस तरीके। नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पे मीनिंग ली गई है फ्लीट की। फ्लीट जिसका मतलब होता है बेड़ा या नौका या नौका समुदाय भी, यानी कि अगर हम नाउन के रूप में यूज़ करेंगे या फिर वर्ब के रूप में यूज़ करेंगे, दोनों ही तरीके से। और ये तो हो गया इसका नाउन के तरीके। और इसका अगर हम एडजेक्टिव फॉर्म में यूज़ करेंगे तो इसका हिंदी में मतलब होता है गतिशील और प्रखर भी, यानी कि जो बहुत तेज़ी से गति करता हो। ठीक है, सिनोनिम देखिए, यहाँ पे तो खैर फ्लीट की ही बात करी गई है, लेकिन मैं इसे आपको एडजेक्टिव के फॉर्म में और नाउन के फॉर्म में बताऊंगी। तो नाउन के फॉर्म में इसका सिनोनिम अगर हम बात करें तो एजाइल यानी जो बहुत तेज़ी से चलता हो, डिसॉम भी वही है, लिम्बर और राफ्ट और फेरी बोट जो है वो बेड़ा और नौका की सिनोनिम है। एंटोनिम देखिए, लम्बरिंग जो बहुत ही धीमी गति का हो, स्लो, क्रॉलिंग यानी जो बहुत तेज़ी से ना भागता हो, जैसे फेरी बोट क्या होते हैं, बहुत तेज़ी से भागते हैं ना, एक जगह से दूसरी जगह बहुत तेज़ी से गति करते हुए भागते हैं। और क्रॉलिंग का मतलब क्या होता है, ऐसे धीरे धीरे से रेंगना। स्लगिश, स्लगिश मतलब भी बहुत ही पैसिव एनर्जी देता है ये। And ultra slow, ultra fast, ultra safe, जिसे भी हमें बहुत ही हैवी अमाउंट में शो करना होता है वहाँ पे हम अल्ट्रा का यूज़ करते हैं। अल्ट्रा का मतलब बहुत ही क्लियर शार्प सेंस में होता है, तो यहाँ पे अल्ट्रा स्लो यानी बहुत ही धीमी गति से। नेक्स्ट यहाँ पे हम मीनिंग लेंगे बैज की या फिर इंसाइनिया की, दोनों का ही मतलब होता है एक सम्मान सूचक जो चिन्ह होता है, राज चिन्ह भी हम इसे बोलते हैं और अधिकार चिन्ह भी इसे बोलते हैं। सिनोनिम देखिए, ये एक्चुअली दिल्ली पुलिस ने अपना अभी बैज चेंज किया है ना, जो लोगो होता है, तो उसके सेंस में ये बात करी जा रही है। रिगेलिया, फैसेस, क्रेस्ट, एम्बलम, अभी अशोक एम्बलम इस तरीके से जो एम्बलम होता है चिन्ह, ठीक है, एंड मार्क और सील। एंटोनिम देखिए, कंसीलमेंट यानी जो छुपा छुपा के रखा जाता हो, और यहाँ पे क्या है, सिंबलाइज कर रहा है, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल छिपा के रखना। मॉडेस्टी, ऑर्डिनरी यानी जैसे यहाँ पे राज चिन्ह है तो यहाँ पे ऑर्डिनरी का मतलब कोई भी नॉर्मल सी चीज़। एंड इनसाइट इनटू, यहाँ पे क्या है कि हमें कोई चिन्ह दिख रहा है यानी कि उसके बारे में हम सिर्फ आ, जान सकते हैं उसके बारे में, और यहाँ पे क्या है इनसाइट इनटू मतलब उसका पूरा विश्लेषण करना। तो आप थोड़ा सा समझ के मीनिंग यूज़ करिएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे एलूसिव की मीनिंग। यहाँ पे द एलूसिव स्टार, एलूसिव एक ऐसा वर्ड है जिसकी मीनिंग दो अपोजिट सेंस में भी होती है। यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कैसे। पहले तो मीनिंग देख लीजिए, मायावी और पारलौकिक। यहाँ पे ये है कि जिसे इसलिए पकड़ा ना जा सकता हो, जिसकी बातें हमें समझ में ना आती हो, जो इहलौकिक ना हो, मतलब कि सामान्यतः जो घटित होता है उससे रिलेटेड ना हो, कुछ अलग हो। वो शैतानी प्रवृत्ति का भी हो सकता है और ईश्वरीय प्रवृत्ति का भी हो सकता है, ठीक है। तो मायावी का मतलब क्या होता है, जो बहुत ही माया से युक्त हो, जैसे कि राक्षस वगैरह की बातें होती हैं। और पारलौकिक क्या होता है, जो मतलब कि गॉडिफाई हो, ठीक है। तो एलूसिव स्टार का मतलब ये है कि जो नॉर्मल ना हो, नॉर्मल से हटके हो, ठीक है। सिनोनिम देखिए, difficult to catch, evasive, hard to track down, जिसे इसलिए पकड़ा ना जा सकता हो, स्लिपरी यानी बहुत ही फिस फिसलने वाला हो, एंड सिफ्टी बहुत ही शिफ्ट होने वाला हो, जल्दी जल्दी आप समझ ना पाते हो जिसे। एंटोनिम देखिए, identify, easy to track, known यानी जिसे आप जानते हो, एंड टेंसिबल यानी मूर्त, जो विजिबल हो, दिख रहा हो आपको, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पे मीनिंग लेंगे हम फ्लैग की। Facing flag, Channi seek to clear the air. तो यहाँ पे फ्लैग का मतलब वैसे तो होता है जो विमान रोधी तोप होती है, ठीक है, जैसे ये ब्रह्मोस मिसाइल वगैरह होती है, एंटी टैंक मिसाइल होती है, उनके संबंध में हम फ्लैग का यूज़ करते हैं। लेकिन फ्लैग का मतलब कभी-कभी होता है कि बहुत स्ट्रॉन्ग कंट्रोवर्सी हो रही है, क्रिटिसिज्म अगर चल रहा है, जैसे जिसे हम कहते हैं ताना देना, ठीक है, आलोचना करना, वेधी शब्द, ये सब भी होता है। सिनोनिम देखिए, censure, hostility, disapproval, condemnation. Condemnation का मतलब मतलब होता है कि बुराई करना, निंदा करना। एंटोनिम देखिए, compliment, praise, sanction and flattering. I think I don't need to describe it all, ये बहुत ही कॉमन वर्ड्स हैं। इस तरीके से हमारे five word of the day complete हुए और ये मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मुझे लगा कि ये आपके साथ शेयर करना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे रखा है। लाइक अरुण गोविल जी, जिन्हें मुझे नहीं लगता कि किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है, वेल नोन सभी जानते हैं। और <laughs> इस पूरे वर्ल्ड का एक बहुत बड़ा समुदाय इन्हें श्री राम जी के रूप में ही मानता और पूजता है, तो ये वही हैं। इन्होंने ट्वीट किया है और ट्वीट में इन्होंने कितना सुंदर लिखा है, लाइक जीवन में अपना व्यक्तिगत शून्य रखिए, ठीक है, ताकि कोई उसमें कुछ भी घटा ना सके, परंतु जिसके साथ खड़े हो जाएं उसकी कीमत दस गुना बढ़ जाए। शून्य क्या होता है, वो अपने आप में कुछ नहीं होता, यानी आप उसको जैसी क्वालिटी देंगे, यहाँ पे कुछ ना होने का मतलब ये है कि बिल्कुल अहंकार शून्य, ईगो नहीं है उसके अंदर, इस तरीके की पर्सनैलिटी, बिल्कुल झुका हुआ, बिल्कुल सरेंडर भाव में, ठीक है। लेकिन अपने आप में उसकी इतनी कीमत होती है कि वो किसी भी अक्षर, किसी भी नंबर के सामने अगर जुड़ जाता है तो उस नंबर की कीमत को वो एम्पलीफाई कर देता है। ऐसी पर्सनैलिटी डेवलप करने के बारे में ये बात कर रहे हैं। इसी के साथ keep learning, keep smiling and do good, better and best, even try. इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Have a very very nice day. Thank you.